जय हिंद everyone, my name is Gagandeep and I welcome you all on our YouTube channel name Proud Group of NCC. आपको पता है कि पिछली वीडियो में हमने स्टार्ट किया था कि हम आपका एनसीसी का जो आपका एग्जाम होता है बी और सी सर्टिफिकेट के लिए, उसका जो ओरिजिनल आंसर शीट है उसको हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। यानी कि ये वे क्वेश्चन है जिनको देख के आपका पेपर चेक किया जाता है, तो वो पूरे का पूरा जो एक सैंपल पेपर है ओरिजिनल वाला, ठीक है, वो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। एक से लेके आठ तक क्वेश्चन हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा पहले वाली वीडियो का। और आज वाली वीडियो में हम आगे क्वेश्चन नंबर नाइन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ के अंदर कुछ पार्ट रह गया था हमारा सही मिलान वाला, उसको एक बार हम देख लेते हैं, फिर हम क्वेश्चन नंबर नाइन के ऊपर आते हैं। तो ये वे क्वेश्चन है जो हम डिस्कस कर रहे हैं जो आपको अपने एग्जाम में ए ग्रेड दिलाएंगे। तो सबसे पहला यहाँ पे कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पे स्थित है, तो काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है, ठीक है। किसके लिए फेमस है ये? एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है, ध्यान रखना है आपको। हवा महल कहाँ पे है? हवा महल है जयपुर में, और मैं जस्ट जस्ट दो दिन पहले ही विजिट करके आया हूं, तो अच्छा लग रहा है इस क्वेश्चन को देख के पढ़ाते हुए। नेक्स्ट है यहाँ पे इंडिया गेट। इंडिया गेट आपको पता है दिल्ली के अंदर है, लेकिन अगर गेटवे ऑफ इंडिया पूछा जाता है, देखो भाई दोनों चीजें यहाँ पे साथ में दे दी, बहुत बढ़िया किया ताकि कंफ्यूजन ना हो। इंडिया गेट अगर पूछा जाए तो वो दिल्ली में है, और अगर गेटवे ऑफ इंडिया आपसे पूछा जाता है तो वो मुंबई में है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ध्यान रह जाएंगी ये बातें, बिल्कुल बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, question number nine. Question number nine का जो पहला पार्ट है वो मेरा पर्सनल फेवरेट है। मेरा पर्सनल फेवरेट वो इसलिए है क्योंकि हर एक कैडेट का एक पसंदीदा कैंप होता है। मेरा पसंदीदा कैंप, देखो मैंने जो कैंप अटेंड किए हैं, सीएटीसी तो ऑब्वियसली सारे ही करते हैं, कल्चरल कैंप अटेंड किए हैं, पीएम रैली अटेंड किया है, पीएम रैली अटेंड किया है, उसके साथ में टीएससी के प्री टीएससी अटेम्प्ट किए हैं, प्री टीएससी में गए हैं, आरडीसी कंप्लीट किया है, आरडीसी 2016 वाला, एसएनआईसी कैंप किया है, स्पेशल नेशनल इंटीग्रेशन कैंप इसको हम बोलते हैं, अब इनका नाम एनआईसी कैंप भी बोल देते हैं, नेशनल इंटीग्रेशन कैंप। इस कैंप का नाम अब बदल के कर दिया गया है ईबीएसबी कैंप। पहले बोला जाता था NIC camp, national integration camp, अब इसका नाम कर दिया गया है ईबीएसबी कैंप, एक भारत श्रेष्ठ कैंप, एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंप। तो मेरा जो पर्सनल फेवरेट है, हालांकि आरडीसी सबसे अच्छा कैंप होता है ऑब्वियसली, ठीक है, one of the best camp है, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा, लेकिन फिर भी मेरा जो पर्सनल फेवरेट रहेगा वो एनआईसी कैंप रहेगा, जिसको हम एक भारत श्रेष्ठ भारत के नाम से जानते हैं। तो आपका सबसे फेवरेट कैंप कौन सा रहा आज तक, वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।
तो एबीएसबी की यहाँ पे फुल फॉर्म पूछ रखी है। एबीएसबी की फुल फॉर्म होती है एक भारत श्रेष्ठ भारत। एनआईसी के नाम से पहले जाना जाता था। एनआईसी की फुल फॉर्म होती है national integration camp. RDC Republic Day camp, TSC थल सैनिक camp, PM rally PM rally होती है, SNIC special national integration camp. Next question है यहाँ पे, छठ पूजा जो है किस राज्य का पर्व है? तो छठ पूजा बिहार के अंदर सबसे ज्यादा, वैसे तो सभी जगह मनाते हैं लेकिन बिहार में सबसे ज्यादा मनाई जाती है छठ पूजा, वेरी इंपॉर्टेंट। अगला है भाई यहाँ पे सर्वोच्च असैनिक पुरस्कार। अब यहाँ पे ना क्वेश्चन को आपको समझना पड़ेगा, इस क्वेश्चन को आप गलत कर सकते हैं एग्जाम में अगर आप ध्यान से नहीं सुनेंगे तो। अगर यहाँ पे असैनिक की जगह लिखा होता सैनिक तो, तो इसका आंसर हो जाता पीवीसी, मतलब परमवीर चक्र। परमवीर चक्र टोटल 21 मिल चुके हैं। पहला मिला था मेजर सोमनाथ शर्मा जी को, लेटेस्ट शेरशाह आपको पता है कैप्टन विक्रम बत्रा जी कारगिल वॉर में। तो अगर सैनिक का सम पुरस्कार पूछा जाता, सर्वोच्च गैलेंट्री अवार्ड पूछा जाता, तो वो हो जाता है हमारा परमवीर चक्र। लेकिन यहाँ पे असैनिक पूछ रखा है, यानी कि नागरिक पुरस्कार पूछ रखा है, सिविलियन अवार्ड। सिविलियन अवार्ड सबसे ऊपर है भाई भारत रत्न, ठीक है। भारत रत्न सबसे बड़ा पुरस्कार है, सबसे बड़ा अवार्ड है सिविलियंस के लिए जो इंडिया में दिया जाता है। देखो नेक्स्ट ही आ गया, युद्ध के समय सैनिकों को कौन सा दिया जाता है सबसे ज्यादा, यानी कि सबसे बड़ा जो होता है वो होता है परमवीर चक्र। वेरी इंपॉर्टेंट है परमवीर चक्र। राष्ट्र ध्वज में कितनी तीलियां होती हैं? आपको पता है राष्ट्र ध्वज में टोटल 24 तीलियां होती हैं। आगे है भाई सही गलत हमको बताना है। सही गलत देखो, भारत में सभी धर्मों को एक समान माना जाता है, बिल्कुल सही बात है। भारत में सभी धर्मों को एक समान माना जाता है। इंडिया एक सेकुलर धर्मनिरपेक्ष कंट्री है। गेटवे ऑफ इंडिया दिल्ली में है, गलत है भाई, अभी मैंने बताया इंडिया गेट दिल्ली में है, गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। इंडिया गेट दिल्ली में, गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में, तो ये गलत है। इसीलिए आगरा ताजमहल के लिए प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही है, ताजमहल के लिए प्रसिद्ध है भाई आगरा, बिल्कुल सही जवाब। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है बंगाली असम की एक भाषा है, असम की भाषा है भाई असमीज, ठीक है। मैं नागालैंड में गया था, मेरा जो कैंप था एनआईसी वाला, नेशनल इंटीग्रेशन कैंप, एसएनआईसी मतलब स्पेशल नेशनल इंटीग्रेशन कैंप। तो नागालैंड में एक लैंग्वेज बोली जाती है नागामीज, मतलब नागा लैंग्वेज और असमीज को मिला के नागामीज बना रखा है। असम के अंदर असमीज होगी, असमी भाषा होगी। बंगाली असम की नहीं है, बंगाली बंगाल की है, ठीक है भाषा। वैसे तो देखो कोई भी लैंग्वेज कौन से राज्य में ही जाके बोल लो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन असम की भाषा असमी होगी, बंगाल की बंगाली होगी। भंगड़ा कहाँ का है? पंजाब का है, लेकिन उन्होंने लिख रखा है कि उत्तर प्रदेश का है, नहीं उत्तर प्रदेश का नहीं है, पंजाब का है भंगड़ा, तो हम सभी को पता है। आगे देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन।
सही उत्तर चुनना है। NCC helps in developing overall personality of the cadet, यानी कि एनसीसी व्यक्ति की पूर्ण विकास किस प्रकार से करते हैं, तो बहुत सारे तरीके से उसमें लीडरशिप की भावना, नेतृत्व की भावना को विकसित करते हैं, आ, उसके अंदर जो साहस की भावना है उसको उत्पन्न करते हैं, तो बहुत सारे तरीके हैं। लीडरशिप स्टाइल कितने प्रकार के होते हैं, तो लीडरशिप स्टाइल जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। एक जन्मजात नेता होते हैं, एक सिखाए गए नेता होते हैं, एक बनाए गए यानी कि मान लिए गए नेता। जन्मजात मतलब वो तो पैदा ही नेता हुए हैं। दूसरे मतलब उनमें लीडरशिप क्वालिटी पहले से है। एक व्यक्ति है जिसमें लीडरशिप क्वालिटी हमने सिखाई और फिर उसको लीडर बनाया, और तीसरा व्यक्ति है चाहे उसमें क्वालिटी है चाहे नहीं है, हमने मान लिया। जैसे राजा का बेटा राजा है, भाई मान लिया, अब वो राजा बनने लायक है नहीं है फर्क ही नहीं पड़ रहा, बस वो मान लिया हमने वो राजा है। तो तीन तरह से लीडरशिप क्वालिटीज यहाँ पे हो गई। आगे देखो भाई, नेक्स्ट है यहाँ पे, दो या दो से अधिक व्यक्ति एक ही लक्ष्य को पाने के लिए आपस में बात करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, समूह बोलते हैं। कॉर्पोरेट अनुशासन का मुख्य न्यू फाउंडेशन क्या है, तो ड्रिल। यहाँ पे ड्रिल, ड्रिल किसके लिए काम आती है, अनुशासन के लिए काम आती है, ये बात आपको पता है। अगला क्वेश्चन देखो भाई, किस प्रकार की लीडरशिप में अपने मत हतों यानी कि सबऑर्डिनेट से विमर्श करके निर्णय लिए जाते हैं। भाई विमर्श तो बिल्कुल सबऑर्डिनेट मतलब अपने जूनियर जो होते हैं, जो अपने अंडर में काम करते हैं, तो डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेसी का मतलब ही क्या होता है, लोगों की सरकार, तो लोगों से पूछना पड़ता है या लोगों के वोट होते हैं, जैसे भी है डेमोक्रेसी हो गया। अपने मत तो यानी कि सबऑर्डिनेट का दिल जीतने के लिए उनकी किस आवश्यकता का ध्यान रखना चाहिए, उनके वेलफेयर का। वेलफेयर मतलब उनकी भलाई का ध्यान रखो, पूछो उनसे हाँ भी ठीक हो, घर बार सारा ठीक है, सारी चीज़ें ठीक है। अफसर नॉर्मली पूछते हैं, जो भी बड़े ऑफिसर होते हैं वो अपने जो भी उनके सबऑर्डिनेट हैं, फौजी हैं, सभी से पूछते हैं हाँ भाई ठीक है, सब बढ़िया चल रहा है, कोई ज़रूरत हो तो बताना। उससे क्या होता है कि अपनेपन की भावना विकसित होती है, भाई हाँ हमारे जो साहब हैं, हमारे जो ऑफिसर हैं, वो हमसे पूछते हैं, वो हमारी केयर करते हैं, वो हमारी भलाई का ध्यान रखते हैं। तो ये चीज़ है यहाँ पे। एनसीसी क्रियाकलाप में एनसीसी कैडेट को क्या समझा जाता है, तो एनसीसी कैडेटों को समूह में समझा जाता है। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे, एनसीसी कैडेट में स्पोर्ट्समैनशिप का विकास करता है टीम भावना। देखो स्पोर्ट्स जब भी हम खेलते हैं तो नॉर्मली टीम होती है, जो भी स्पोर्ट्स होते हैं ज़्यादातर जो एनसीसी में या डिफेंस के अंदर जो स्पोर्ट्स हम खेलते हैं ज़्यादातर टीम वाले स्पोर्ट्स होते हैं, उन्हीं को हम प्रमोट करते हैं जिससे टीम भावना का विकास हो। किसी भी काम को बिना आदेश के जब पूरा करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं पहल करना, इनिशिएटिव। आदेश नहीं दिया या दिया भी है तो सबसे पहले हाँ भाई हम करेंगे, इनिशिएटिव हो गया, पहल हो गया। आगे देखो भाई आगे क्या है, आगे हमारा है बिना किसी को दुख पहुंचाए यानी कि ऑफेंस किए उसकी भावनाओं को हमको समझना है तो उसको टैक्टनेस बोलते हैं। दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच आपसी विचार, भावनाओं एवं वास्तविकता के आदान प्रदान को क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन कहते हैं। संवाद लिख दो यहाँ पे।
संवाद, कम्युनिकेशन आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। वही है, भाषा क्या होती है, हम पढ़ते आए थे डेफिनेशन, संचार हो गया, संचार, कम्युनिकेशन, संचार लिख लो, संचार बढ़िया वर्ड है। हम एक क्वेश्चन पढ़ते थे पहले कि भाषा क्या होती है, तो भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने विचारों को दूसरों के सामने प्रकट कर सकें और दूसरों के विचारों को समझ सकें, बस वही भाषा होती है। संचार क्या होते हैं, हम अपने वही संचार है, भाषा तो माध्यम है और ये जो करना होता है, आदान प्रदान करना, वो संचार कहलाता है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि जब कोई इच्छित तरीके से कार्य करने के लिए प्रेरित होता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं मोटिवेट करना, यानी कि मलो मनोबल बढ़ाना है किसी का, मोटिवेट करना बोलते हैं भाई, इसको क्या बोलते हैं, मोटिवेट करना, मनोबल बढ़ाना। संचार की विफलता के क्या कारण होते हैं, तो शोर है, अगर मैं आपसे बात कर रहा हूं अभी, अब वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा शोर आ रहा हो तो समझ में ही नहीं आएंगी चीज़ें, तो शोर अगर होता है, बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्बेंस अगर होती है, तो वो संवाद की जो संचार की जो विफलता है उसका कारण बनती है। सब नियंत्रण एवं सही व्यवहार करना सिखाता है अनुशासन। डिसिप्लिन मतलब खुद पे कंट्रोल रखना, अच्छे तरीके से काम को करना, डिसिप्लिन। आगे देखो भाई, किसी इच्छित यानी कि आइडियल व्यक्ति के शारीरिक भाषा, बॉडी लैंग्वेज को समझकर उसे अपने एटीट्यूड का भाग बनाने को क्या कहते हैं, मिररिंग। मिररिंग देखो मैं समझाता हूं, मिररिंग, मिरर मतलब, मिरर मतलब होता है शीशा। कोई व्यक्ति है जो बहुत अच्छे तरीके से बोलता है, the way he talk, the way he walk, जबरदस्त पर्सनैलिटी है उसकी। मानो आप, आप किसी व्यक्ति को देखते हैं, उसकी पर्सनैलिटी आपको बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही चार्मिंग पर्सनैलिटी का व्यक्ति है। अब उसकी पर्सनैलिटी को देखकर आप उस पर्सनैलिटी को, उसके चलने के तरीके को, उसके बोलने के तरीके को, आ, किस तरीके से वो लोगों को ट्रीट करता है, उसको अगर आप अपने अंदर ढाल लेते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, मिररिंग बोलते हैं, ठीक है। ये वाली यहाँ पे चीज़ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में हमको बताने हैं भाई सही गलत। क्या बताने हैं, सही गलत। सबसे पहला, अभ्यास और धैर्य के माध्यम से कौशल हासिल किया जा सकता है, बिल्कुल सही है भाई। यहाँ पे जब हम अभ्यास करेंगे और साथ के साथ में पेशेंस रखेंगे, प्रैक्टिस रख करेंगे और पेशेंस यानी कि धैर्य रखेंगे, तो हम किसी भी स्किल को यानी कि कौशल को एक्वायर कर सकते हैं, सही बात है। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे चरित्र शक्तियों और कमजोरियों एवं पसंद नापसंद की पहचान को सेल्फ अवेयरनेस कहते हैं। हमारी चरित्र शक्तियों, self awareness is identity our character strength and weakness and like and dislike. Identify our character strength, weakness, like, dislike. देखो हमारे चरित्र की शक्तियों, कमजोरियों एवं पसंद और नापसंद की पहचान को, इसके साथ साथ में हमारे को क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, क्या शक्तियां हैं, क्या नहीं शक्तियां हैं, हमको क्या अच्छा लगता है, क्या नहीं अच्छा लगता है, क्या क्या हमारे अंदर क्वालिटी है, हम किस तरह के इंसान हैं, हमको गुस्सा आता है तो क्यों आता है, उस चीज़ को हम सेल्फ अवेयरनेस बोलेंगे। तो ये कंप्लीट मेरे हिसाब से क्या नहीं है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ तरीके से सूचना और अनुभव का विश्लेषण करने की क्षमता को रचनात्मक सोच कहते हैं। देखो, रचनात्मक सोच मतलब क्रिएटिव थिंकिंग। क्रिएटिव थिंकिंग ये कह रहे हैं कि एनालाइज करना इंफॉर्मेशन को, एक्सपीरियंस को ऑब्जेक्टिव मैनर में नहीं। समझाता हूं मैं इसका क्या मतलब है, कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान से सुनो। देखो बात, क्रिएटिव थिंकिंग, क्रिएटिविटी, ये पर्सन तो क्रिएटिव पर्सन है। क्या मतलब है क्रिएटिव? कोई भी काम आपको दे दिया, मान लिया काम आप भी कर लोगे, दूसरा बंदा भी कर लेगा, तीसरा भी कर लेगा, आप अलग क्या कर रहे हैं? काम तो सभी करते हैं, आप अलग क्या कर रहे हैं, वो होती है क्रिएटिविटी। अब देखो, आपका भी रोज सुबह उठने का मन करता है, मतलब मन नहीं करता, लेकिन आपको पता है कि सुबह उठना जरूरी होता है, टाइम से उठना जरूरी होता है। अब टाइम से उठना है, सभी को टाइम से उठना है। पांच व्यक्ति हैं, पांच एनसीसी कैडेट है, उनको टाइम, उनको दिए गए टास्क दिए गए। नॉर्मली घर की बात हम कर रहे हैं, कैंप में तो सभी उठ जाते हैं, घर में उनको टाइम से उठना है। तो क्या तरीके अपनाते हैं? एक तरीका अपनाएगा कि वो अपनी मम्मी को कह के सो जाएगा कि मम्मी मेरे को सुबह उठा देना। एक तरीका अपनाएगा कि वो अलार्म लगा के सो जाएगा। अब अलार्म में क्या दिक्कत आती है कि अलार्म हम बंद कर देते हैं। तो क्या क्रिएटिव तरीका निकाला? एक ने तरीका निकाला कि वो ना अलार्म को अपने से दूर रख के सोता है। तो जब पास रखता है जब तो वो नींदों में ही बंद कर देता है, लेकिन दूर रखेगा तो उसको बंद करने के लिए उठेगा, और उठेगा तो उठने के बाद तो फिर उठ ही जाते हैं हम। तो ये क्रिएटिव थिंकिंग है ना, इसी को कहते हैं काम को अलग तरीके से करना, वो क्रिएटिविटी कहलाता है। लेकिन यहाँ पे ये कह रहे हैं कि ऑब्जेक्टिव मैनर, ऑब्जेक्टिव मैनर में नहीं, विश्लेषण वगैरह कुछ नहीं, क्या अलग अलग सोचते हैं, that is known as creativity. अगला है भाई यहाँ पे हिंदी में देखते हैं हम इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हिंदी में, किसी भी सूचना को मौखिक रूप से व्यक्त करने की क्षमता को प्रभावी संचार की श्रेणी में डाला जाता जा सकता है। हाँ बिल्कुल, अगर आप अच्छे तरीके से बोल के अपनी बात को रिप्रेजेंट कर, कर पा रहे हैं तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन है, वो कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आगे देखो भाई, हेरिडिटरी फैक्टर यानी कि वंशानुगत कारक किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व पर स्थायी प्रभाव नहीं डाल सकता। सही बात है, ये जरूरी नहीं है कि अगर आपके पिताजी अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते तो आप भी नहीं कर पाए, ये कोई जरूरी नहीं है। आप सीख सकते हैं, कम्युनिकेशन को सीखा जा सकता है, बोलना सीखा जा सकता है। मेरे से स्टार्टिंग में बिल्कुल भी नहीं बोला जाता था, मैं बहुत शाई था जब मैंने एडमिशन लिया दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर फिजिक्स ऑनर्स में, नहीं बोला जाता था। सीख गए धीरे धीरे बोलना, बातें करना भी सीख गए, सारी चीज़ें आ जाती हैं। अब मैं आपको पढ़ा भी रहा हूँ यूट्यूब के ऊपर, धीरे धीरे आ जाती है। तो जरूरी नहीं है कि अगर आपके फादर या अगर आपकी फैमिली में कोई नहीं बोल पाता तो आप भी नहीं बोल सकते, बोल सकते हैं, सीखा जा सकता है इस चीज़ को। नेक्स्ट है यहाँ पे, स्वयं की हमारी अपूर्णता को स्वीकार करना आत्म जागरूकता का हिस्सा नहीं है, ये गलत है। आत्म अगर हमें कोई कमी है और उसको हम एक्सेप्ट करते हैं तो वो सेल्फ अवेयरनेस कहलाता है, बिल्कुल सही है, वो उसका पार्ट है, तो ये गलत है। यहाँ पे किसी अन्य व्यक्ति का जीवन कैसा होता है कल्पना करना सहानुभूति का हिस्सा है, ये गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे, महत्वपूर्ण सोच के लिए साक्ष्य के आधार पर विचार बदलने को कौशल होना चाहिए।
Critical thinking require skill such as analysing and examining information in details. नहीं, मैंने बताया क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब क्रिएटिविटी से होता है, एग्जामिनिंग करने से कुछ नहीं होता। गंभीर सोच के लिए सूचना का विश्लेषण करना और उसका विस्तार से जांच करना जैसे कौशल की जरूरत है। इंग्लिश में पढ़ता हूँ, critical, critical thinking require skill such as, ये तो हो गया हमारा। To be creative it is necessary to be curious and optimistic, ये बिल्कुल सही बात है भाई। हिंदी में पढ़ो इसको ध्यान से, क्या है ये? रचनात्मक व्यक्तित्व होने के लिए जिज्ञासु, जिज्ञासु जिसके अंदर जिज्ञासा है, और आशावादी ऑप्टिमिस्टिक होना जरूरी है। सही बात है भाई, जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है। क्या होना? ऑप्टिमिस्टिक होना। अगर आप क्रिएटिविटी चाहते हैं तो आपको पॉजिटिव होना चाहिए और आप जिज्ञासु, जानने की कोशिश करें, अच्छा और कैसे हो सकता है, और ये कैसे हो सकता है, और क्या तरीका है इसको करने का, और क्या तरीका है, जब भी तो आप उस चीज को क्रिएटिव तरीके से कर पाएंगे। तो ये होगा भाई। नेक्स्ट देखो यहाँ पे, देखो क्रिएटिविटी के अंदर, क्रिएटिविटी के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिज्ञासु होना, ठीक है। लाइफ स्किल, जीवन कौशल, क्रिएटिव थिंकिंग होती है। एम्पैथी, सहानुभूति। एम्पैथी का मतलब यहाँ पे सहानुभूति है। सहानुभूति मतलब किससे? अपने आप को। देखो एम्पैथी, सिंपैथी किसी पे दया हम करते हैं उसको बोल देते हैं। एम्पैथी अगर हम किसी और व्यक्ति की जगह पे हैं तो हम कैसे फील करेंगे, वो चीज एम्पैथी। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि बुक रीडिंग के क्या बेनिफिट होते हैं, जब हम बुक्स पढ़ते हैं, अलग-अलग लोगों की जीवनी पढ़ते हैं, तो उससे हमको क्या बेनिफिट होता है। बहुत सारे बेनिफिट होते हैं, उसमें से एक बेनिफिट ये भी है कि एम्पैथी। एम्पैथी का मतलब ये है कि हमको ये पता लगता है कि वो जो पर्सन है, वो जो राइटर है, वो किस हिसाब से सोच रहा है उस चीज को। तो ये वाली चीज है भाई यहाँ पे, बात समझ रहे हैं आप। तो एम्पैथी हो गया। नेक्स्ट है यहाँ पे क्रिटिकल थिंकिंग। तो क्रिटिकल थिंकिंग मतलब लॉजिकली थिंकिंग, किस तरीके से, लॉजिक से सोचना। और यहाँ पे संचार के तरीके, तो संचार के तरीके एग्रेसिव भी होता है और डिफेंसिव भी होता है, कई तरीके के होते हैं। तो ये हमने आज की क्लास के अंदर क्वेश्चन नंबर 9 से लेके क्वेश्चन नंबर 13 तक क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। आगे के जो क्वेश्चन है वो हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। इसकी पीडीएफ जो है वो आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी। सर्च करें प्राउड ग्रुप ऑफ NCC, वहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि जो नेक्स्ट वीडियो जब मैं डालूंगा, यानी कि अगले जो क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे उसकी आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इस तरह की और वीडियो के लिए जुड़े रहिए proud group of NCC YouTube channel के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.